हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो आज के दिन का आखिरी वीडियो है एंड कल जब बाजार ओपन होगा तो कुछ Stocks ऐसे रहेंगे जो खास करके यहाँ पे फोकस में यहाँ पे रहने वाले और इसके पीछे का रीज़न है एज यूजुअल फ्राइडे के दिन जब बाजार क्लोज होता है उसके बाद सैटरडे संडे वैसे भी बाजार बंद ही रहता है, तो इसके बीच में कोई ना कोई खबरें आ जाती हैं, ठीक है, अपडेट्स आ जाते हैं। तो इसी चीज़ के चलते कुछ Stocks फोकस में कल यहाँ पे रह सकते हैं। ऑब्वियसली कोई रिकमेंडेशन नहीं होता है, बाय करना है, सेल करना है, होल्ड करना है, एवरेज करना है, वो आपकी मर्जी। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो नज़ारा टेक के ऊपर फोकस रहेगा। इसके पीछे का ऑलरेडी रीज़न हम सभी लोगों को पता ही है। नज़ारा टेक ने पोकरबाजी, ये जो कंपनी है उसकी जो पेरेंट कंपनी है उसमें कह सकते हो almost near by half percent, मतलब फिफ्टी परसेंट के आसपास करीब उन्होंने स्टेक यहाँ पे खरीदा, मतलब ऑलमोस्ट कंपनी यहाँ पे खरीद ली। एंड उसके बाद आप देख सकते हो स्टॉक में अच्छी तेज़ी देखने को मिली थी। ये लगभग हम कह सकते हैं सेकंड दूसरा बड़ा हम लोग को डील देखने को यहाँ पे मिल चुका है। पिछले पाँच दिन में नज़ारा टेक जैसी कंपनी ने ऑनलाइन गेमिंग में जो काम करती है तेरह परसेंट की तेज़ी दिखाई थी। तो क्या ये तेज़ी कल भी कंटिन्यू रहेगी या नहीं, इसके ऊपर फोकस रहेगा। आगे बढ़ेंगे, H G infra engineering limited railway के ओर से, सेंट्रल रेलवे के ओर से सात सौ सोलह करोड़ के आसपास का ऑर्डर मिला था, मतलब 700 प्लस करोड़ का ऑर्डर इनको यहाँ पे मिला था। तो चार परसेंट की तेज़ी इसी चीज़ के चलते हम लोग को देखने को मिली थी। इसके ऊपर भी मैंने डिटेल में वीडियो बना के यहाँ पे रखा हुआ है। आगे बढ़ेंगे दोस्तों तो मैक्स हेल्थ केयर इंस्टीट्यूट जो कि हॉस्पिटल सेगमेंट की अगर हम लोग बात करें, मेडिकल सेगमेंट की बात करें, इसमें एक ज़बरदस्त कंपनी देखने को मिल जाती है। अपोलो हॉस्पिटल इस सेगमेंट में नंबर वन पे आते हैं, उसके बाद मैक्स हेल्थ केयर आ जाता है। सो यहाँ पे हम कह सकते हैं जेपी ग्रुप जो काफ़ी ज़्यादा हम लोग को स्ट्रगल में चलते हुए देखने को मिला है, तो उनका हेल्थ केयर बिजनेस इन्होंने 1.7 थाउजेंड करोड़ में यहाँ पे खरीदा है, मतलब नियर बाई 64% स्टेक इन्होंने खरीदा, मतलब कंपनी इन्हीं के हम लोगों को अभी कंट्रोल में आते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। सो ये डील कैसी बाजार को अच्छी लगी नहीं लगी, ये देखने वाली बात यहाँ पे ज़रूर रहेगी। फिलहाल तो इनके ऊपर आपको पता ही है बैंक्रप्सी का जो दौर यहाँ पे चल रहा है, इसी के बीच में मैक्स हेल्थ केयर ने इस चीज़ का फ़ायदा यहाँ पे उठाया है। एच पी एल की अगर हम लोग बात करेंगे तो ये स्टॉक भी आप जरूर स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। 144 करोड़ का ऑर्डर इनको रिसेंटली हम लोग को मिलते हुए देखने को मिला था। आगे बढ़ेंगे H U L, H U L से रिलेटेड कौन सी खबर है, तो एच यू एल के ऊपर लगभग लगभग 963 करोड़ टैक्स यहाँ पे मांगा गया था, डिमांड किया गया था। एंड इस चीज़ के चलते वो अभी बॉम्बे हाई कोर्ट में फाइट यहाँ पे करने जाएंगे, इसीलिए एच यू एल ने यहाँ पे प्ली फाइल यहाँ पे कर दिया। ऑब्वियसली जब बड़ा हम लोगों को डिमांड देखने को यहाँ पे मिल जाता है तो इजीली कंपनी यहाँ पे उसको पे नहीं करती है, कोर्ट में लेकर जाती है। तो ऑब्वियसली अभी ये मैटर कोर्ट में जाते हुए देखने को मिलेगा। मतलब क्या है दोस्तों, डेफिनेटली आप इसको अंदाज़ा लगा सकते हो। अभी ये हम लोगों को इसकी जो नोटिंग है वो कंटिंजेंट लायबिलिटी में देखने को यहाँ पे मिल सकती है। अगर ये भविष्य में केस जीत गए तो अच्छी बात है, कंटिंजेंट लायबिलिटी में से 963 करोड़ हट जाएंगे। अगर एक कोर्ट में केस अगर हार गए, नो डाउट इनके पास और भी ऑप्शंस रहेंगे कि वो अगले ऊपरी स्तर के कोर्ट में यहाँ पे जा सकते हैं करके, बट अगर मान के चलो अगर हार गए तो डेफिनेटली वो कंटिंजेंट लायबिलिटी क्या करना पड़ सकता है, उनको पेड करना पड़ सकता है, प्रोविजनिंग बन सकती है, जिसके चलते कंपनी को नुकसान भी हो सकता है। सो कंटिंजेंट लायबिलिटी के ऊपर मैंने एक वीडियो बनाकर रखा हुआ था, आप सभी लोगों को पता है कौन से चैनल की मैं बात कर रहा हूँ।
यस दोस्तों, हम लोग बात करें हमारा जो दूसरा चैनल है फ्री Stock Market Classes, इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया था, आप यहाँ पे देख सकते हो। दो हफ्ते पहले यहाँ पे कि बैलेंस शीट का एक यूजुअली एक्चुअली ये बैलेंस शीट आइटम नहीं होता है, ऑफ बैलेंस शीट आइटम होता है, बट फिर भी बैलेंस शीट के नीचे मिल जाता है। तो इस वीडियो को स्टडी कर लेना, कंटिंजेंट लायबिलिटी क्या होती है, ए टू जेड सारी चीज़ें समझ में यहाँ पे आ जाएगी। इसका लिंक भी मैं ऊपर आई बटन पे दे दूंगा। एंड उसी के साथ साथ कल यस्टरडे भी सैटरडे के दिन एक इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड यहाँ पे किया था कि काफ़ी लोगों के पास फ्रॉड शेयर हो सकते हैं, जिसके चलते उनका 99% पैसा यहाँ पे डूब सकता है, हम यहाँ पे कह सकते हैं। तो ज़रूर इस वीडियो को भी स्टडी कर लेना, इसका लिंक भी मैंने ऊपर आई बटन पे दे दिया है। तो चलिए अभी हमारा वीडियो को वापस कंटिन्यू कर लेते हैं। इंडिगो के ऊपर आप फोकस यहाँ पे रख सकते हो। रिसेंटली हम लोगों ने देखा था कंपनी के मैनेजमेंट ने या फिर कह सकते हैं सीईओ ने ही ये बात बोली थी कि वो ग्लोबल एक्सपांशन की ओर फोकस यहाँ पे कर रहे हैं, प्लस उसी के साथ साथ फ्यूचर ओरिएंटेड बिजनेस में भी, एयर टैक्सी में भी फोकस कर रहे हैं। एंड रिसेंटली हम लोग को डीजीसीए के ओर से एविएशन का डेटा पब्लिश होते हुए देखने को मिला था अगस्त मंथ का। वहाँ पे अकासा एयर, स्पाइस जेट अपना मार्केट शेयर लूज करते हुए देखने को मिले। वहीं पे विस्तारा, उसी के साथ साथ एयर इंडिया एंड इंडिगो अपना मार्केट शेयर और बढ़ाते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। सो डेफिनेटली एक अच्छी खबर हम लोग को इंडिगो, विस्तारा, एयर इंडिया के हिसाब से भी देखने को मिले, but obviously Vistara Air India listed तो है नहीं, तो इंडिगो ही इसी चीज़ के चलते आप स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। देन अगर हम लोग बात करेंगे मेटल स्टॉक आपके रडार के ऊपर रहने चाहिए। सरकार के पास जो रिक्वेस्ट जा चुकी है, सरकार उस रिक्वेस्ट को कभी भी एक्सेप्ट यहाँ पे कर सकती है। बाजार यूजुअली मेटल स्टॉक ये चीज़ को मान के ही चल रहे हैं, बिकॉज बड़े बड़े ग्रुप, जे एस डब्ल्यू ग्रुप हो गया, ठीक है, जे एस पी एल की भी बात करें वो भी जिंदाल ग्रुप में ही आ जाता है। टाटा ग्रुप के सीईओ ने भी, अगर हम बात करें टाटा स्टील के सीईओ ने भी रिक्वेस्ट यहाँ पे की है। तो डेफिनेटली ऐसा लग रहा है कि आने वाले समय में जो स्टील यहाँ पे इंपोर्ट करवाया जा रहा है उसके ऊपर यहाँ पे टैक्स बढ़ सकता है करके, एंड अगर ऐसा हुआ तो स्टील कंपनी के लिए अच्छी खबर ज़रूर हो सकती है। देन अगर हम लोग बात करेंगे इंफ्रा कंपनीज भी आप थोड़े बहुत स्टडी करने के लिए फोकस में रख सकते हो, बिकॉज मोदी सरकार की अगर हम लोग बात करें, मोदी 3.0 बोलो या फिर आप चाहो तो एनडीए 3.0 बोलो, यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट लगभग 100 डेज कंप्लीट यहाँ पे हो चुके हैं और 3 लाख करोड़ हम लोग को अप्रूव होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। लगभग लगभग हम कह सकते हैं जो टारगेट है 11.11 लाख करोड़ के आसपास का है, जो कि बजट में कैपेक्स अनाउंसमेंट यहाँ पे की थी, तो 3 लाख करोड़ इसमें से हम लोग को जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। सो डेफिनेटली इंफ्रा कंपनी आपके रडार के ऊपर रहनी चाहिए। अभी इंफ्रा कंपनियां कौन सी, मुझे नहीं लगता कि अलग से और वीडियोस बनाने चाहिए, इतने सारे वीडियोस हो चुके हैं। इंफ्रा बोलते हैं एल एन टी सामने आ जाता है, अदानी ग्रुप सामने आ जाता है, अल्ट्राटेक कंपनियां सामने आ जाती है, स्टील कंपनियां भी सामने आ जाती है, अशोक लेलैंड जैसी कंपनियां सामने आ जाती है। बहुत सारी लंबी सीरीज यहाँ पे चलती रहेगी। एच जी इंफ्रा इंजीनियरिंग जो अभी इस वीडियो में भी हम लोगों ने कवर किया था, ऐसे बहुत सारे कंपनियां आप लोगों को देखने को मिल जाती है। देन अगर हम लोग बात करेंगे LIC, I R C T C, in companies को रडार पे रख सकते हो। LIC वैसे देखा गया ये इंश्योरेंस कंपनी, बट इंश्योरेंस के साथ साथ ये बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट कंपनी भी है। इतना बड़ा इनका पोर्टफोलियो है, मतलब डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर की बात करें, म्यूचुअल फंड के साथ साथ दूसरा अगर कोई बड़ा प्लेयर है तो LIC ही है, ठीक है। इतना बड़ा पोर्टफोलियो इनका हम लोग को देखने को मिल जाता है इन्वेस्टमेंट के हिसाब से। एंड I R C T C में उन्होंने अपना 2% के आसपास का स्टेक यहाँ पे बढ़ा दिया है, जो कि अभी लगभग I R C T C का मतलब कितना हो चुका है LIC का इन्वेस्टमेंट I R C T C में 9% के आसपास।
सो ज़रूर इस चीज़ के चलते दोनों स्टॉक रडार के ऊपर रख सकते हो। एच की बात करेंगे तो एक खबर यहाँ पे रिपोर्ट के जरिए आई थी कि ये साल खत्म होते होते, ये साल मतलब कौन सा फाइनेंशियल ईयर की बात नहीं कर रहे, कैलेंडर ईयर की बात कर रहे हैं, दिसंबर तक इसको महारत्न का जो स्टेटस है वो हम लोग को शायद से मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है करके। महारत्न के स्टेटस की बात करें तो जैसे मैंने आपको कहा काफ़ी सारा फ्रीडम मिलता है, बार बार अप्रूवल की ज़रूरत नहीं पड़ती है, एक अमाउंट दी जाती है जैसे कि पाँच हज़ार करोड़ तक अगर आपको पैसे की रिक्वायरमेंट यहाँ पे है तो आप खुद से ही बोर्ड से अप्रूवल करके डिसीजन यहाँ पे ले सकते हो, बिकॉज कंपनी ने उस लेवल का स्तर अचीव किया होता है। मैंने रिसेंटली वीडियो बनाकर आपको बताया था कि कंपनी का टर्नओवर कितना होना चाहिए, रेवेन्यू कितना होना चाहिए, प्रॉफिट कितना होना चाहिए, एंड वो भी पिछले तीन साल का लगातार कंटिन्यूसली, तभी जाके आपको वो स्टेटस मिलता है। ठीक है, अभी तक फिलहाल तेरह कंपनी को ये महारत्न का स्टेटस मिला है, अगर एच एल को मिला तो ये फोर्टीन कंपनी यहाँ पे बन सकती है। सो ज़रूर इस चीज़ के चलते एच एल जैसी कंपनी रडार के ऊपर ज़रूर रख सकते हो। डिक्सन टेक्नोलॉजी की बात करेंगे तो रिसेंटली हम लोगों ने देखा, असूस की बात करें तो उसके साथ उनका टाइप होते हुए देखने को मिला। असूस जो हमारे देश में नोटबुक बनाएगा वो डिक्सन टेक्नोलॉजी के पार्टनरशिप के साथ यहाँ पे बनाने वाला है। आगे बढ़ेंगे दोस्तों तो यहाँ पे Zomato, Zomato से रिलेटेड हम लोगों ने देखा था यूबीएस ने इससे रिलेटेड टारगेट जो हायर लेवल के दिए थे वो उन्होंने मेंटेन रखे, एंड जेफरीज ने भी सेम प्रकार के टारगेट ही यहाँ पे देखे रखे हुए हैं। ठीक है, इस चीज़ के चलते Zomato फोकस में रहता है, बट एक और चीज़ के चलते Zomato फोकस में रह सकता है। किस चीज़ के चलते? ब्लिंकिट। जो भी रिपोर्टिंग देखने को मिले उसमें सबसे बड़ा योगदान ब्लिंकिट का ही है। हर कोई ब्लिंकिट के ऊपर ही, अगर मैं अपनी पर्सनल बात भी करूँ, मुझे Zomato के बिजनेस में इतना ज़्यादा रुचि नहीं है, कौन सा वो फूड डिलीवरी वाला, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे स्विगी Zomato अच्छा काम कर रहे हैं, बट असली जो इनका मतलब बोलते हैं ना, जो टर्न अराउंड जो हुआ है, मतलब आगे भविष्य में बड़ा बिजनेस हो सकता है, वो ब्लिंकिट का ही होने वाला है। काफ़ी रिपोर्ट्स भी निकले थे बीच में कि ब्लिंकिट एक समय पे ऐसा होने वाला है कि Zomato से भी बड़ी कंपनी बनेगी वैल्यूएशन के हिसाब से, ठीक है, क्योंकि वो क्विक कॉमर्स, क्विक कॉमर्स भी फ्यूचर ओरिएंटेड बिजनेस ही है। ठीक है, अभी आने वाले समय में और क्या क्या यहाँ पे देखने को मिलने वाला है वी डोंट नो, क्योंकि आप देख सकते हैं पहले तो ई कॉमर्स था, ठीक है, एक दिन में फ़ोन आता था, दो दिन में फ़ोन आता था, अभी आप देख सकते हैं क्विक कॉमर्स स्टार्ट हो चुका है, दस मिनट में चीज़ें घर पे आती है, दस मिनट, पंद्रह मिनट, तीस मिनट की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, तो इस चीज़ के चलते अभी इनके लिए रिस्क वाला पैरामीटर भी कौन सा है जो मैंने बीच में कवर किया था, यस, जो एक किराना स्टोर वाले हैं वो सरकार के पास मदद मांग रहे हैं कि आप इनके ऊपर कुछ तो रिस्ट्रिक्शन लगा दीजिए, क्योंकि उनका बिजनेस बहुत ही बुरी तरीके से इंपैक्ट हो रहा है, उनके सेल्स इंपैक्ट हो रहे हैं, क्योंकि हर कोई क्विक कॉमर्स के थ्रू ही चीज़ों को लगातार खरीदते जा रहा है और फास्ट डिलीवरीज हो रही है, ठीक है। तो इस चीज़ के चलते अगर सरकार क्विक कॉमर्स वाले कंपनीज को रेगुलेट करती है और अगर ऐसा कुछ डिसीजन लेती है कि ब्लिंकिट, जेप्टो, डेंजो जैसी कंपनीज के बिजनेस के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट आ जाए, तो फिर Zomato के कंपनी को दिक्कत हो सकती है। तो ये वाला पॉइंट आप लोगों ने ज़रूर नोट करके यहाँ पे चलना है। Yes Bank की बात करेंगे तो आपको पता ही है, बीच में बहुत बार ये खबर आती है, तो आज नहीं तो कल ये खबर सच भी हो सकती है। कौन सा, Yes Bank में अभी जो बाकी बैंक से खास करके एस बी आई, ये सब अभी यहाँ पे निकलना चाहते हैं। अगर एस बी आई को एग्जिट अगर मिल जाता है तो एस बी आई के लिए अच्छी बात रहेगी, क्योंकि उनको बहुत बड़ा पैसा यहाँ पे मिल जाएगा, क्योंकि बहुत ही लोअर लेवल पे उनको Yes Bank में इक्विटी मिली थी जब बचाने का समय था तभी, ठीक है। एंड बाकी के भी बैंक्स हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, बट प्रॉपर एग्जिट लेने के लिए कोई तो बड़ा इन्वेस्टर लाना पड़ेगा। एक बड़ा इन्वेस्टर भी आ रहा है रिपोर्ट के जरिए, बट वो कौन है? वो जापानीज कंपनी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है, जापानीज बैंक देखने को मिल रही है। एंड अगर ऐसा हुआ मेजॉरिटी स्टेक अगर उनके पास चला गया तो ये Yes Bank बोलने के लिए इंडियन कंपनी हो जाएगी, बन जाएगी फॉरेन कंपनी, तो उसके लिए आरबीआई रेडी है नहीं, तो इसीलिए ये भी एक रिपोर्ट के जरिए खबर देखने को मिली थी। बट इतना तो हम कह सकते हैं कि आगे डेफिनेटली यहाँ पे एसबीआई एंड बाकी बैंक्स अभी यहाँ पे शायद से Yes Bank से अपना स्टेक बेचने के लिए जितना हो सके कोशिश कर सकते हैं, बट आरबीआई बीच बीच में यहाँ पे हम लोग को आते हुए देखने को मिल रहा है। टाटा पावर की बात करेंगे, मोटर की बात करेंगे, रिसेंटली इनके बीच में डील होती हुई देखने को मिली थी चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड। Then Tata motor की बात करें, रिसेंटली एक रिपोर्ट भी आई थी यूबीएस की ओर से ही कि जोरदार गिर सकता है करके, क्योंकि सेल्स यहाँ पे नहीं हो रहे करके, चाइना में दिक्कत चल रही करके। बीएमडब्ल्यू वॉक्सवैगन की बात करें, उन्होंने जो कि इन्हीं के कॉम्पिटिटर देखने को मिल रहे हैं, उन्होंने अपने मार्जिन्स गिरा दिए करके, तो इसी चीज़ के चलते बीच में टाटा मोटर भी हम लोग को गिरते हुए देखने को मिला था। OLA Electric की अगर हम लोग बात करेंगे, ये भी लगातार नीचे ही जा रहा है। अभी ये देखने वाली बात है क्या ये इस हफ्ते दो डिजिट तक आएगा या नहीं, क्योंकि हम लोगों ने देखा था पिछले पाँच दिन या फिर एक महीने में आप देख सकते हैं सोलह percent down and maximum chart pattern अगर हम लोग देखेंगे बीच में एकदम रॉकेट बना, ठीक है, उसके बाद वापस यहाँ पे नीचे आया है। सो ऑब्वियसली OLA Electric को कमबैक करना है तो अच्छे सेल्स यहाँ पे दिखाने पड़ेंगे, तो ऑटोमेटिकली कमबैक यहाँ पे हो जाएगा। बट अगर अच्छे सेल्स नहीं आएंगे, लगातार इनका मार्केट शेयर ये लूज करते रहेंगे, तो फिर इनके लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किलें बढ़ सकती है। कल का दिन बात करें तो भाई साहब आपको पता ही है, Bajaj Housing Finance के ऊपर ही हर किसी का फोकस रहने वाला है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें क्या चल रहा है अभी gmp, तो आप देख सकते हैं gmp 108 के करीब देखने को यहाँ पे मिल रहा है, मतलब डबल के आसपास एक्सपेक्टेशन अभी भी यहाँ पे चल रहे हैं। उसी के साथ साथ Bajaj Finance and Finserv भी रडार के ऊपर आप जरूर यहाँ पे रख सकते हो, ठीक है। वैसे तो इनको तो पैसा हम लोग को ipo के थ्रू ही मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगा, जो इन्होंने ओएफएस में यहाँ पे बेचा था, बट स्टिल हम कह सकते हैं सेंटीमेंट के चलते एक अच्छे खासे फोकस में रहते हैं, because बाकी भी इन्होंने थोड़ी ना पूरा कंपनी से एग्जिट लिया है करके, कुछ ही तो स्टेक यहाँ पे बेचा है, तो ये चीज़ भी हम लोग को पता होना चाहिए। Then बात करेंगे IREDA की, तो IREDA का जो मैनेजमेंट हम लोग को देखने को मिल रहा है वो ग्रीन हाइड्रोजन के ऊपर हम लोग को फोकस करते हुए देखने को यहाँ पे मिलेगा, फॉर हम कह सकते हैं इनोवेटिव फाइनेंसिंग कॉस्ट इफेक्टिवनेस के लिए, तो IREDA फोकस में तो वैसे भी रहता है। टाटा टेक की बात करेंगे, जब से यहाँ पे हम कह सकते हैं एक बड़ा प्लेयर ने एग्जिट यहाँ पे लिया था, ब्लॉक डील हुआ था, उसके बाद कंपनी ने काफ़ी अच्छी तेजी दिखाई थी, वापस चार डिजिट में आते हुए देखने को मिला है, तो ये भी रडार के ऊपर वैसे रहता ही है। सो ठीक है दोस्तों, जितने भी इंपॉर्टेंट Stocks थे सारे कवर कर लिए। वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं कल, तब तक के लिए बाय बाय।